अब हम इस वीडियो में integration by parts के एक special case के बारे में पढ़ने वाले हैं यदि हमें कोई function इस form में दे रखा हो कि e की power x into function plus function का derivative तो हम उसका integration कैसे करेंगे सबसे पहले हम इस पूरे term को i के equal अजूम करेंगे अब हम इसको आगे split करके कुछ इस तरह से लिख सकते हैं अब हमने यदि इस term को i1 एजूम किया तो इसको हम लिख सकते हैं i is equal to i1 plus integration of e की power x f dash dx तो अब हम पहले i1 की value find करने की courses करते हैं तो i1 था हमारा integration of e की power x f x dx अब यहां हमारे पास दो function है e की power x and f x तो हम इसे integration by parts से solve करेंगे हम integration by parts में ilet rule यूज करते हैं u and v find करने के लिए and यदि हम ilet rule में देखें तो जो exponential है वह सबसे नीचे आता है इसका मतलब e की power x हमेशा ही v होगा चाहे f x कुछ भी हो and उस case में f x uk equal होगा अब हम जब आगे इसे solve करने के लिए u.v formula का use करेंगे तो हम i1 को कुछ इस तरह से लिख सकते हैं जब हम इसे आगे solve करेंगे तो हमें कुछ इस तरह की terms मिलती हैं तो अब हमें i1 की value मिल गई है अब हम i1 की value वापस से i में put करते हैं जिससे की i is equal to हो जाएगा i1 जिसकी value हम find कर चुके हैं प्लस remaining part अब हम इसमें देख सकते हैं कि ये दौनों term एक दूसरे से cancel हो जाएगे जिससे की हमारे final i की value आएगी e की power x into f x प्लस c तो अब आप यहां देख सकते हो कि जो हमारा original function था उसका integration हमें मिल चुका है और वह e की power x into f x प्लस c के equal है इसे हम एक example से समझते हैं माना हमें e की power x into sin x प्लस cos x का integration करना है तो चलिए अब हम देखते हैं कि इसे हमें कैसे solve करना है हम सबसे पहले इस given function को i के equal assume करेंगे अब हम right hand वाले part को split करके कुछ इस तरह से लिख सकते हैं यहां हम इस part को i1 के equal assume करेंगे और हम पहले i1 की value find करने की courses करेंगे हम यहां integration by parts method का use करेंगे जिसमें की हम u.v का formula पढ़ चुके हैं जब हम इसमें इस formula को apply करेंगे तो हमें i1 की value मिलेगी sin x into e की power x minus integration of e की power x cos x dx plus integration constant c अब हम i1 की value i में put करेंगे जिससे की i equal to this हो जाएगा इससे जब हम आगे solve करेंगे तो हमें मिलेगा i is equal to e की power x into sin x plus c तो अब आप देख सकते हो जैसा की अभी हमने method पढ़ा था उसी method का use करके हमने given function का integration कर लिया है लेकिन हम इस question को direct formula यूज करके भी solve कर सकते हैं अब ही हम पढ़ चुके थे कि यदि हमारा function e की power x into fx plus f dash x की form में हो तो हमने उसके लिए एक formula derive किया था यदि हम उस formula का direct use करें तो हम पहले fx in f dash x find करते हैं यहां सबसे पहले हम इसको i के equal assume करेंगे तो हम यदि sin x को fx माने तो cos x f dash x के equal हो जाएगा तो हम पढ़ चोके हैं कि e की power x into fx plus f dash x के integration का formula होता है e की power x into fx plus integration constant c इसे से जब हम apply करेंगे तो यहां से हमने देखा था कि sin x fx के equal था तो हमारा final answer होगा e की power x into sin x plus integration constant c